हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Rv. आज हम कंपैरिजन करेंगे दोस्तों तीन सबसे टॉप के स्मार्टफोन्स का। वीवो का T3 जो कि आपको मिलता है दोस्तों बीस हज़ार के आसपास, दूसरा है OnePlus Nord CE 4 जो कि आपको मिल जाता है दोस्तों पच्चीस हज़ार का, और तीसरा स्मार्टफोन है मोटोरोला की तरफ से सबसे latest Moto Edge 50 Fusion। वैसे तो ये तीनों ही ब्रांड्स के सबसे लेटेस्ट फोन है और बहुत ही कमाल के हैं, तो जानने के लिए वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। इन तीनों स्मार्टफोन्स में आपके लिए जो है सबसे बढ़िया कौन सा है। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप इसको एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि नई वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। तो सबसे पहले बात करते हैं दोस्तों Vivo T3 5G आपके लिए कैसा रहेगा। एक तो दोस्तों इसके अंदर आपको जो इसकी प्राइसिंग मिलती है काफ़ी कम मिल जाती है, बीस हज़ार में ही आपको ये स्मार्टफोन मिल जाएगा, तो ये चीज़ इसकी काफ़ी बढ़िया, इसका प्राइस कम है। बाकी इसके अंदर आपको डिज़ाइन दिया गया है डायमंड कट में, प्लास्टिक के टाइप का डिज़ाइन है, कुछ इस तरीके से आपको पैटर्न मिल जाता है जो कि काफ़ी बढ़िया लगता है। लेकिन इस तरीके का पैटर्न आपने पहले भी कई स्मार्टफोन्स के अंदर जो है ना दोस्तों देखा ही होगा, जैसे रियलमी टू जिस मतलब उस टाइप का जो फोन आए थे बहुत पहले, तो काफ़ी पहले इस तरीके के पैटर्न आ चुके हैं दोस्तों। बाकी कैमरे का मॉड्यूल आप देख सकते हैं, इसके अंदर आपको दोस्तों जो है एमोलेड डिस्प्ले दी गई है, आठ जी बी रैम एक सौ अट्ठाईस जी बी स्टोरेज इसके अंदर आपको मिल जाती है, तो रैम और स्टोरेज भी सही है। बाकी दोस्तों इसके अंदर आपको जो है डिस्प्ले की क्वालिटी भी काफ़ी बढ़िया मिलती है, और इसके अंदर आपको जो है एमोलेड डिस्प्ले के साथ साथ डिस्प्ले के अंदर आपको जो रिफ्रेश रेट मिलता है वो भी काफ़ी ज़्यादा हाई मिल जाता है। इसमें दोस्तों आपको दिया गया है डिस्प्ले में वन ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट, तो स्मूथनेस आपको काफ़ी बढ़िया मिल जाती है वीवो के टी थ्री के अंदर। बीस हज़ार में इसमें आपको एमोलेड डिस्प्ले दी गई है दोस्तों, आठ जी बी रैम एक सौ अट्ठाईस जी बी स्टोरेज मिल जाती है। लुक वाइज वैसे काफ़ी सही मिल जाता है आपको ये। डिस्प्ले के कलर्स जो है कैसे मैं आपको करीब से दिखाता हूँ, तो इसके अंदर आपको पंच होल कैमरे वाला डिजाइन दिया गया है। बाकी डिस्प्ले इसके अंदर आपको फ्लैट ही मिलती है, कर्व तो नहीं मिलती, तो फ्लैट डिस्प्ले वाला इसके अंदर आपको डिजाइन मिलता है। बाकी क्वालिटी को लेकर आपको दिक्कत नहीं होगी, कलर्स वगैरह ब्राइटनेस वगैरह इसके अंदर आपको काफी बढ़िया मिल जाते हैं। तो वीवो का भी ये सबसे टॉप का स्मार्टफोन चल रहा है दोस्तों, जो कि मतलब सबसे ज्यादा पॉपुलर है, और इसका बड़ा भाई भी टी थ्री प्रो भी आएगा इंडिया के अंदर। तो जो है दोस्तों ये स्मार्टफोन आपको काफी बढ़िया मिल जाता है। बाकी फिफ्टी एम पी का मेन कैमरा है इसके अंदर बैक साइड पर, और परफॉर्मेंस आपको कैमरे की काफी तगड़ी मिल जाती है। वीवो के कैमरे हमेशा से ही काफी बढ़िया रहते हैं, तो वो चीज़ इसके अंदर आपको देखने को मिलती है दोस्तों। कैमरे को लेकर ये स्मार्टफोन आपको काफी बढ़िया मिल जाता है। Vivo T3 पाँच हज़ार एम एच की बैटरी दी गई है दोस्तों इसमें, और जो है चार्जर मिलता है चौवालीस वॉट का, तो चार्जर जो है ठीक ठाक मिलता है, मतलब इतना ज़्यादा फास्ट नहीं है। बाकी दोस्तों इसके अंदर आपको जो प्रोसेसर दिया गया है वो मिलता है मीडियाटेक का डायमेंसिटी सेवेंटी टू हंड्रेड, तो परफॉर्मेंस आपको इसके अंदर काफ़ी बढ़िया मिल जाएगी। बाकी जो चीज़ इसके अंदर बढ़िया ना, एक तो इसका प्राइस कम है, कैमरा काफ़ी बढ़िया है, डिस्प्ले की क्वालिटी सही है, ये सब चीज़ इसके अंदर आपको कंप्लीट काफ़ी बढ़िया मिल जाती हैं। लेकिन अब जो दो स्मार्टफोन्स हैं वो भी मतलब इसके आगे जो है काफ़ी वैल्यू रखते हैं, तो उनके बारे में भी ज़रूर जानिएगा दोस्तों। तो OnePlus Nord CE 4 जो आपको मिलता है दोस्तों ये पच्चीस हज़ार का मिलता है, बॉक्स में कवर बहुत शानदार इसके साथ आपको मिल जाता है। पच्चीस हज़ार में इसके अंदर भी आपको जो है दोस्तों आठ जी बी रैम एक सौ अट्ठाईस जी बी स्टोरेज दी गई है। बाकी डिज़ाइन इसके अंदर भी आपको मिलता है दोस्तों प्लास्टिक के टाइप का ही, कुछ इस तरीके से आपको जो इसका कलर मिल जाता है जो कि काफ़ी बढ़िया लगता है। तो ज़्यादा लाइट में कम लाइट में सब तरीके की लाइट्स में मैं आपको जो है इसका डिज़ाइन दिखा देता हूँ ताकि आपको अंदाज़ा हो जाए इसका डिज़ाइन जो है किस तरीके का लगता है। तो कलर वगैरह दोस्तों इसका भी काफ़ी बढ़िया है। इस तरीके से आपको बीच में वन प्लस की ब्रांडिंग मिल जाती है।
अब दोस्तों Vivo T3 से ये पाँच हज़ार रुपये महंगा है, लेकिन जो चीज़ इसके अंदर आपको बढ़िया मिलती है पाँच हज़ार रुपये ज़्यादा खर्च करने के बाद, एक तो मुझे इसका डिज़ाइन ज़्यादा बढ़िया लगता है और जो दोस्तों आपको ब्रांड वैल्यू भी थोड़ी और ज़्यादा बेटर मिल जाती है वीवो से। इसके अलावा दोस्तों इसके अंदर भी आपको जो है एमोलेड डिस्प्ले दी गई है, तो डिस्प्ले की क्वालिटी इसकी भी काफ़ी कमाल की है। डिस्प्ले के अंदर जो है आपको फिंगरप्रिंट स्कैनर मिलता है तीनों ही स्मार्टफोन्स में, जो तीसरा आएगा उसके अंदर भी और जो इससे पहले गया वीवो उसमें भी। इसके अंदर आपको दोस्तों 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट दिया गया है, तो वीवो की तरीके से आपको उसी तर, उसी टाइप की डिस्प्ले मिल जाती है, रिफ्रेश रेट भी आपको वही मिल जाता है। तो स्मूथनेस वगैरह यूज़ करने का जो एक्सपीरियंस है इसका भी काफ़ी बढ़िया दोस्तों, काफ़ी स्मूथ मिल जाता है। वैसे यूआई इसका थोड़ा और ज़्यादा बेटर लगता है। कलर्स वगैरह डिस्प्ले के आपको काफ़ी बढ़िया मिल जाते हैं, फ्लैट डिस्प्ले है इसके अंदर भी। अब जो है दोस्तों मतलब वही Features आपको मिलते हैं वीवो वाले, लेकिन इसको खरीदने का फ़ायदा जो है दोस्तों जो इसके इस फ़ोन के अंदर आपको बहुत ही बढ़िया चीज़ें मिलती हैं वो तो है एक तो इसकी बैटरी पचपन सौ एम एच की बैटरी दी गई है हंड्रेड वाट के चार्जर के साथ। तो जो है दोस्तों बैटरी आपको काफ़ी बढ़िया मिल जाती है, बैटरी बैकअप काफ़ी बढ़िया मिल जाएगा। फिफ्टी एम पी का मेन कैमरा, परफॉर्मेंस आपको कैमरे की इसकी अच्छी मिल जाती है, लेकिन जो है ना मतलब वीवो और ज़्यादा बढ़िया है, क्योंकि मतलब इतना बड़ा फर्क नहीं है कैमरे में जितना पाँच हज़ार रुपये का रेट का फ़र्क है। कम रेट में वीवो भी अच्छा ही है। और इसके अंदर आपको जो सबसे बड़ी खूबी मिलती है ना, जिस फोन मतलब जिस वजह से ये फ़ोन बहुत ही ज़्यादा बढ़िया है, वो है इसका प्रोसेसर। इसके अंदर आपको दिया गया है स्नैपड्रैगन सेवन जेन थ्री प्रोसेसर। तो परफॉर्मेंस दोस्तों इसके अंदर आपको सबसे तगड़ी मिल जाएगी। प्रोसेसर को लेकर ये स्मार्टफोन आपको सबसे बढ़िया मिलता है। तो एक तो इसके अंदर आपको बैटरी ज़्यादा बढ़िया मिल जाती है, दूसरा प्रोसेसर और ज़्यादा बढ़िया दिया गया है, तो परफॉर्मेंस को लेकर ये जो है दोस्तों स्मार्टफोन और बैटरी को लेकर ज़्यादा कमाल का है। बाकी कैमरा इसका भी सही है, डिस्प्ले की क्वालिटी सही है, डिज़ाइन में भी अच्छा ही है। तो ये सारी खूबियाँ आपको जो है वन प्लस में मिलती हैं, तो आप मतलब बढ़िया बैटरी और परफॉर्मेंस के लिए वजह से इसको खरीद सकते हैं। अब तीसरा स्मार्टफोन है सबसे ज़्यादा मतलब पॉपुलर मोटोरोला का Moto Edge 50 Fusion, जो कि दोस्तों लेटेस्ट लॉन्च हुआ है मोटोरोला की तरफ से। इसके अंदर आपको सबसे पहली चीज़ जो है इसमें आपको डिज़ाइन दिया गया है वीगन लेदर फिनिश में। प्राइसिंग इसकी भी वही है दोस्तों, तेईस हज़ार का आपको ये मिलेगा। वैसे इसका प्राइस जो है ना मतलब दो हज़ार और कम है वन प्लस से, और जो दोस्तों आपको उससे भी जो है आपको मतलब वीवो से तीन हज़ार महंगा ये मिलता है। वीगन लेदर फिनिश में डिज़ाइन है, I P sixty eight ratings के साथ ये आता है, तो आपको जो है काफ़ी जो है मतलब अगर पानी वगैरह से कई बार प्रॉब्लम हो भी जाती है मतलब आपके यूज़ में, तो दोस्तों आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। I P sixty eight की इसके अंदर आपको रेटिंग्स मिलती है, तो ये चीज़ आपको काफ़ी बढ़िया दी गई है। बाकी डिज़ाइन जो है थोड़ा है तो सिंपल, लेकिन क्वालिटी में बहुत अच्छा है, स्क्रैचेस वगैरह एकदम नहीं आएंगे। और जो है दोस्तों आपको फिंगरप्रिंट्स वगैरह की भी प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलती, और गंदा हो जाए तो मतलब थोड़ा बहुत जो है पानी वगैरह से साफ भी कर सकते हैं बैक पैनल, तो दिक्कत आपको बिल्कुल भी नहीं होगी। इसके अलावा दोस्तों इसके अंदर आपको जो है बैक साइड पर जो कैमरा दिया गया है फिफ्टी एम पी मिलता है। परफॉर्मेंस आपको कैसी मिलती है उसके बारे में हम अभी बात करेंगे। तेईस हज़ार में दोस्तों इसके अंदर आपको दी गई है आठ जी बी रैम, एक सौ अट्ठाईस जी बी इंटरनल स्टोरेज। तो रैम और स्टोरेज तीनों ही स्मार्टफोन्स के अंदर आपको आठ जी बी, एक सौ अट्ठाईस जी बी मिल जाती है, तो इस चीज़ को लेकर तीनों स्मार्टफोन्स एक जैसे हैं। बाकी दोस्तों डिस्प्ले की जो क्वालिटी है इसके अंदर आपको जो इस चीज़ में सबसे बड़ा फर्क मिलता है, देखिए एमोलेड डिस्प्ले तो बाकी दोनों स्मार्टफोन्स के अंदर भी है, वन प्लस के अंदर भी है, वीवो में भी, लेकिन इसके अंदर दी गई है दोस्तों एमोलेड स्क्रीन। और जो है दोस्तों इसके अंदर आपको साइज भी ज़्यादा बड़ा मिल जाता है, सात इंच के आसपास जो है साइज इसका, तो डिस्प्ले का साइज कहीं ना कहीं इसका थोड़ा और ज़्यादा बढ़िया है। और सबसे बड़ी चीज़ ये इसके अंदर दोस्तों आपको डिस्प्ले में वन फोर्टी फोर हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट दिया गया है।
इन दोनों फोन्स में जो है ना OnePlus Nord CE 4 और Vivo Vivo T3 के अंदर उन दोनों में 120 हर्ट्ज था, लेकिन इसमें 144 हर्ट्ज मिलता है। तो स्मूथनेस और भी ज़्यादा कमाल की और यूआई भी इसका सबसे बढ़िया है। ना तो दोस्तों इसके अंदर आपको फालतू की एप्लीकेशंस मिलती, ना फिर जो है आपको एड्स वगैरह की प्रॉब्लम होगी। तो इसके अंदर आपको जो दोस्तों ये चीज़ काफ़ी बढ़िया मिल जाती है और डिस्प्ले की क्वालिटी के साथ साथ रिफ्रेश रेट के साथ साथ इसके अंदर आपको डिज़ाइन भी डिस्प्ले का ज़्यादा बेटर मिलता है। कर्व डिस्प्ले वाला स्मार्टफोन दोस्तों ये आपको मिलता है, तो डिस्प्ले आपको कर्व दी गई है और जो कलर्स हैं, ब्राइटनेस है, वो सबसे ज़्यादा मुझे बढ़िया लग रहा है इस फोन के उन दोनों स्मार्टफोन से भी। तो डिस्प्ले में तो बिल्कुल एक नंबर स्मार्टफोन है दोस्तों, ये सबसे बेस्ट। और जो दोस्तों इसके अंदर आपको आठ जी बी रैम एक सौ अट्ठाईस जी बी स्टोरेज मिलती है, तो वो चीज़ तो सेम ही है। बाकी डिज़ाइन इसके अंदर आपको क्वालिटी में सबसे बढ़िया मिल जाता है, डिस्प्ले ज़्यादा बढ़िया दी गई है। बैटरी मिलती है दोस्तों पाँच हज़ार एम एच की सिक्सटी एट what के चार्जर के साथ, तो चार्जिंग स्पीड आपको नॉर्मल देखने को मिल जाएगी, ठीक ठाक मिलती है। बाकी उन दोनों के साथ जो है और ज़्यादा बेटर चार्जर आपको मिलता है। वन प्लस के साथ सबसे बढ़िया चार्जर है, बाकी वीवो के साथ जो है इससे और स्लो ही मिलता है ये दूसरे नंबर पर चार्जर को लेकर। फिफ्टी एम पी का मेन कैमरा है दोस्तों, परफॉर्मेंस कैमरे की बहुत ही बढ़िया मिलती है इसके अंदर। कलर्स वगैरह जो है ना फोटोज के इसके काफी बढ़िया आपको देखने को मिलते हैं, डिटेल्स वगैरह काफी बढ़िया है। बाकी दोस्तों इसके अंदर आपको बैटरी बैकअप एक दिन का आराम से मिल जाएगा, कैमरा काफी बढ़िया है इसके अंदर। और इसमें आपको दिया गया है दोस्तों Snapdragon seven S gen two processor, तो परफॉर्मेंस आपको बढ़िया मिल जाएगी इसके अंदर भी। बाकी जो है ना OnePlus Nord CE 4 सबसे Best Phone है परफॉर्मेंस को लेकर, वो आपको सबसे बढ़िया मिलता है इन तीनों स्मार्टफोन्स में। तो ये सारी खूबियां कमी आपको मिलती हैं दोस्तों मोटोरोला के Edge 50 Fusion के अंदर। देखिए दोस्तों इन तीनों स्मार्टफोन्स में जो सबसे बढ़िया Features मुझे लगे ना मोटोरोला के लगे, परफॉर्मेंस को लेकर वन प्लस बढ़िया है और जो दोस्तों प्राइसिंग को लेकर वीवो अच्छा आपको मिल जाता है। लेकिन जो मतलब कंप्लीट Features जैसे मिलते हैं ना, मतलब हाँ भाई इसमें परफॉर्मेंस भी बढ़िया है, डिस्प्ले भी सही है, कैमरा भी बढ़िया है, मतलब सारी चीजों को देखा जाए तो मुझे सबसे ज्यादा बढ़िया जो लगा इन तीनों स्मार्टफोन्स में Moto Edge 50 Fusion लगा, क्योंकि डिस्प्ले की क्वालिटी बहुत कमाल की है इसकी, यूजर इंटरफेस अच्छा है, कैमरा काफी बढ़िया आपको मिल जाता है दोस्तों, डिजाइन में भी सही है, प्राइसिंग भी इसकी ठीक ठाक है, मतलब तीन हजार वीवो से महंगा और दो हजार वन प्लस से सस्ता ही है। तो अगर आपको परफॉर्मेंस की वजह से फोन लेना है तो दोस्तों आप वन प्लस ले सकते हैं। बाकी अगर आपको कंप्लीट स्मार्टफोन चाहिए, मतलब जिसमें सब चीजें बढ़िया हो, तो Moto Edge 50 Fusion जो है सबसे ज्यादा मुझे बढ़िया लगा। आप बताइएगा फिर भी दोस्तों कमेंट करके आपको इन तीनों में कौन सा अच्छा लगा कौन सा नहीं, नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो दोस्तों अगर आपको अच्छी लगी तो लाइक करके जरूर जाइएगा। चैनल पर आप नए हैं सब्सक्राइब नहीं करेगा तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए ताकि नए वीडियोस आप तक पहुंचते रहें। हेल्पफुल लगी वीडियो तो शेयर जरूर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।